नमस्कार दोस्तों, tiwari classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में पाश्चात्य काव्य शास्त्र का इम्पोर्टेंट टॉपिक अरस्तु का विरेचन सिद्धांत, इस पर चर्चा करेंगे। आप जानते हैं अरस्तु ने मुख्यतः तीन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया है। पहला अनुकरण सिद्धांत, दूसरा त्रासदी सिद्धांत और ये विरेचन सिद्धांत। तो त्रासदी और अनुकरण सिद्धांत का वीडियो भी पहले अपलोड किया जा चुका है। अगर आपको वो वीडियो का भी ज़रूरत है तो प्लेलिस्ट में आपको वो वीडियो भी मिल जाएगा। तो चलिए आज देख लेते हैं विरेचन सिद्धांत। अगर इस वीडियो का रूपरेखा का बात करें तो सबसे पहले हम समझ लेंगे कि विरेचन का अर्थ क्या है, ठीक है, क्या परिभाषा है और विरेचन से संबंधित क्या-क्या व्याख्याएं दी गई है और बाद के जो विचारक थे उन्होंने इस विरेचन सिद्धांत पर क्या-क्या आक्षेप लगाए, ठीक है। तो इसको एक एक करके समझ लेते हैं। साथ ही अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस चैनल में अपलोड होने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए समझ लेते हैं ये विरेचन सिद्धांत को। तो अरस्तु द्वारा प्रयुक्त मूल शब्द है कैथार्सिस, ठीक है, जिसका हिंदी में अनुवाद रेचन, विरेचन या परिष्करण आदि शब्दों द्वारा किया गया है, या फिर शुद्धिकरण भी बोला जा सकता है। मन के विकारों का शुद्धिकरण करना, इसी को विरेचन कहते हैं, ठीक है। विरेचन शब्द ही सर्वाधिक प्रचलित है। जिस प्रकार कैथार्सिस शब्द यूनानी चिकित्सा पद्धति से संबंधित है, उसी प्रकार विरेचन शब्द भारतीय आयुर्वेद शास्त्र से संबंधित है। चिकित्सा शास्त्र में इसका अर्थ है औषधियों द्वारा शरीर के मल या अनावश्यक एवं अस्वास्थ्यप्रद पदार्थ को निकालना, है ना, अर्थात शरीर के गंदगियों को बाहर निकाल देना, इसी को कहते हैं विरेचन करना। गंदगियों को बाहर निकाल शरीर को शुद्ध करना, इसको कहते हैं विरेचन, ठीक है। तो उसी प्रकार से ये विरेचन का अर्थ भी वही होता है, ठीक है। वैद्य का पुत्र होने के कारण अरस्तु ने ये शब्द वैद्यक शास्त्र से ग्रहण किया और काव्य शास्त्र में उसका लाक्षणिक प्रयोग किया। अर्थात अरस्तु जो थे वे एक वैद्य के पुत्र थे, इसीलिए ये शब्द उनको अपने पिताजी से ही मिला। जैसे होम्योपैथी में किसी संवेग की चिकित्सा समान संवेग के द्वारा की जाती है, इसीलिए तो इसका नाम है होम्योपैथी ना। होम्यो माने होता है सेम, तो सेम पैथी, ठीक है। उसी तरह से समान संवेग के द्वारा की जाती है। जैसे अम्ल के लिए अम्लता का, लवण द्रव्य को दूर करने के लिए लवण का प्रयोग किया जाता है।
अर्थात रोग के अनुग्र लक्षण उत्पन्न कर उग्र लक्षणों को नियंत्रित किया जाता है। उसी प्रकार अरस्तु का मत है कि त्रासदी, करुणा और भय का जो संचार होता है उससे व्यावहारिक जीवन में करुणा और भय के प्रचंड आवेगों को झेलने की शक्ति आ जाती है। अर्थात ये त्रासदी जिसके बारे में पिछले वीडियो में डिटेल बताया गया है, है ना, तो उसके द्वारा जो भय का संचार होता है तो उस भय को देखकर, उसको समझकर जीवन में घटने वाले भय आदि से लड़ने की एक शक्ति आ जाती है। अरस्तु ने विरेचन सिद्धांत की ऐसे तो कोई परिभाषा किसी ग्रंथ में नहीं दी है, लेकिन उन्होंने दो स्थानों पर इस शब्द का प्रयोग किया है। पहला, जब उन्होंने त्रासदी का परिभाषा दिया है तो वहाँ पर, और दूसरा उसी का एक ग्रंथ है राजनीति शास्त्र, तो उसमें एक जगह ये विरेचन शब्द का प्रयोग किया है। उनके अनुसार त्रासदी के मूल भाव त्रास और करुणा होते हैं और इन भावों को उद्बुद्ध करके विरेचन की पद्धति से मानव मन का परिष्कार करना त्रासदी का मुख्य उद्देश्य होता है। ठीक है, अगर विरेचन की व्याख्या का बात किया जाए तो इसमें मुख्यतः चार प्रकार की व्याख्याओं की बात की जाती है। धर्मपरक व्याख्या, नीतिपरक व्याख्या, सौंदर्यपरक व्याख्या और संरचना परक व्याख्या। अगर धर्मपरक व्याख्या की बात की जाए तो यूनान में भारत की तरह ही नाटक का जो आरंभ वो धार्मिक उत्सवों से हुआ। प्रोफेसर मरे का मत है कि वर्षारंभ पर दियोन्यूसस नामक देवता से संबद्ध उत्सव मनाया जाता था, है ना। कहाँ का बात है? यूनान का बात है, है ना। इस उत्सव में देवताओं से विनती की जाती थी कि वो उपासकों को विगत वर्ष के पापों, कुकर्मों, कालुष्यों से मुक्त करे तथा आगामी वर्ष में उन्हें इतना विवेकपूर्ण तथा शुद्ध हृदय बना दे कि वो पाप, कलुष, मृत्यु आदि से बचे रहे। इस प्रकार यह उत्सव एक प्रकार से शुद्धि का प्रतीक था। अपने ग्रंथ राजनीति शास्त्र में अरस्तु ने लिखा है कि हाल की स्थिति से उत्पन्न आवेश के शमन के लिए यूनान में उद्दाम संगीत का उपयोग किया जाता था। स्पष्ट है कि यूनान की धार्मिक संस्थाओं में बाह्य विकारों के द्वारा आंतरिक विकारों के शमन का ये उपाय अरस्तु को ज्ञात था और संभव है कि वहीं से विरेचन सिद्धांत की प्रेरणा भी उन्हें मिली होगी। ठीक है, तो ये है कि बाहरी उद्दाम जैसे संगीत है तो ये उद्दाम संगीत का उपयोग किया जाता था, ठीक है, जिससे बाहरी विकारों के द्वारा आंतरिक विकारों के शमन करने का प्रोसेस किया जाता था। ठीक है, उन्होंने विरेचन का लाक्षणिक प्रयोग धार्मिक आधार पर किया और उसका अर्थ था बाह्य उत्तेजना और अंत में उसके शमन द्वारा आत्मिक शुद्धि और शांति। ठीक है, अगर नीतिपरक व्याख्या की बात करें तो इसके प्रतिपादक जर्मन विद्वान वार्नेज हैं। इनके अनुसार मानव मन में अनेक मनोविकार वासना रूप में स्थित होते हैं। इसमें करुणा और त्रास नामक मनोवेग मूलतः दुखद होते हैं, है ना। त्रास, त्रासदी पिछले वीडियो में डिटेल चर्चा किया गया है ना, ट्रेजेडी जो हम लोग बोलते हैं ना, तो ये दुखद अनुभव होते हैं, है ना। त्रासदी रंगमंच पर ऐसे दृश्य प्रस्तुत करती है जिससे ये मनोवृत्ति अतिरंजित रूप से प्रस्तुत किए जाते हैं। उसमें ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न की जाती है जो त्रास और करुणा से भरी होती है। प्रेक्षक जब उन दृश्यों को देखता है या उन परिस्थितियों के बीच मानसिक रूप से गुजरता है तो उसके मन में भी त्रास और करुणा के भाव पहले तो अपार वेग से उद्वेलित होते हैं, तत्पश्चात उपशामित हो जाते हैं। प्रेक्षक त्रासदी को देखकर मानसिक शांति का अनुभव करता है, क्योंकि उसके मन में वासना रूप में स्थित करुणा तथा त्रास मनोवेगों का दंश समाप्त हो जाता है। इस प्रकार विरेचन का नीतिपरक अर्थ हुआ कि मनोविकारों के उद्वेग का शमन तथा तज्जन्य मानसिक विशदता। ठीक है, तो इस तरह से नीतिपरक व्याख्या के बाद अब हम लोग देख लेंगे सौंदर्यपरक व्याख्या। ठीक है, तो इसके प्रतिपादक प्रोफेसर बूचर माने जाते हैं। इनके अनुसार करुणा तथा त्रासदी की अभिव्यक्ति विरेचन के कार्य का केवल पूर्व पक्ष है। इसका अधिक महत्वपूर्ण तथा भावनात्मक भावात्मक पक्ष है इन भावों को कला के माध्यम से ढालकर परिष्कृत तथा स्पष्ट करना। ठीक है, तो यहाँ पे कला का ज़्यादा महत्व दिया गया है। अर्थात विरेचन का प्रमुख कार्य कला की सिद्धि से जुड़ा है। ठीक है, पाठक पर इसका प्रभाव उसकी भूमिका मात्र पर है। ठीक है, अब देख लेते हैं कि संरचना परक व्याख्या। ठीक है, तो संरचनावादी साहित्य सृष्टि का मत है कि साहित्य सिद्धांत हो या किसी कृति की व्यवहारिक समीक्षा, उसमें कृति से बाह्य तत्वों का पूरी तरह बहिष्कार होना चाहिए और उन्हें पूरी तरह विधा या कृति की संरचना पर ही केंद्रित रहना चाहिए। अर्थात बाकी विषयों को छोड़कर सिर्फ संरचना पर ही जोर दिया गया है। ठीक है, विरेचन के संदर्भ में भी इस दृष्टि से दर्शक या पाठक पर पड़ने वाले प्रभाव को चर्चा के क्षेत्र से बाहर माना है, क्योंकि इसका संबंध संरचना से नहीं है। अर्थात इस व्याख्या के अनुसार सिर्फ संरचना को ही प्रमुख स्थान दिया गया है। ठीक है, अब इन व्याख्याओं की समीक्षा कर लेते हैं। ठीक है, अर्थात जो धर्मपरक व्याख्या था या फिर नीतिपरक, सौंदर्यपरक या फिर संरचना परक। ठीक है, अब इनका थोड़ा थोड़ा समीक्षा कर लेते हैं। प्रोफेसर मुरे ने यूनान की प्राचीन धार्मिक प्रथा के साथ विरेचन सिद्धांत का सीधा संबंध स्थापित किया है। यह सत्य है कि अरस्तु अपने युग की परिस्थितियों से अवश्य प्रभावित हुए होंगे। विरेचन सिद्धांत की उसकी परिकल्पना पर भी युगीन धार्मिक प्रथा का प्रभाव पड़ा होगा, पर यह प्रभाव अप्रत्यक्ष ही रहा होगा। जहाँ तक विरेचन के नीति परक अर्थ का संबंध है तो आधुनिक मनोविश्लेषण शास्त्री भी उसकी पुष्टि करता है। आधुनिक मनोविज्ञान वेत्ता स्वीकार करते हैं कि हमारी वासनाएं जब परितृप्त नहीं हो पाती तो हमारे मनोवेग कुंठित हो जाते हैं और वासनाएं अवचेतन मन में जाकर पड़ जाती है। यदि उनकी उचित परितुष्टि न हो तो वे मानसिक रुग्णता का रूप धारण कर लेते हैं। ठीक है, अर्थात हमारे अवचेतन मन में जो वासनाएं पड़ी रहती है उसका तृप्ति होना जरूरी है, है ना। अभुक्त मनोवेग, अभुक्त मनोवेग या कुंठा मनोग्रंथि में परिणत हो जाती है। ऐसा कुंठाग्रस्त व्यक्ति तभी मानसिक स्वास्थ्य लाभ कर पाता है जब उसकी वो अतृप्त कामना उचित रीति से परितृप्त हो जाए। जिस प्रकार आधुनिक मनोविश्लेषक मानसिक रोगों का उपचार मनोवेगों की उचित अभिव्यक्ति के द्वारा मानता है, उसी प्रकार अरस्तु का भी मत था कि विरेचन प्रक्रिया द्वारा प्रेक्षक के मन की ग्रंथियां खुल जाती है, घुमड़न दूर हो जाती है। ठीक है, अरस्तु का अभिप्राय यह था कि त्रासदी करुणा तथा त्रास के अवांछित अंश को उभार कर निकाल देती है, फलतः मनोवेगों में सामंजस्य स्थापित होता है, जो मानसिक स्वास्थ्य के लिए हितकर है। न तो इतनी करुणा वांछनीय है कि हम कुत्ते के मरने पर भी रो उठें, और न ही इतनी कि पुत्र की मृत्यु पर भी आंसू न निकले। अर्थात क्या होना चाहिए? संतुलित होना चाहिए, एक सामंजस्य होना चाहिए। काव्य एक और दमित भावनाओं को उत्तेजित करता है तो दूसरी ओर अमर्यादित भावों को मर्यादित करता है। विरेचन का प्रतिफल होता है भावगत संतुलन, पर त्रासदी न तो मानसिक रोगों की औषधि है और न ही रंगशाला कोई चिकित्सा गृह ही है ना। ठीक है, अब क्या है देख लेते हैं कि थोड़ा-थोड़ा जो बाद में जो आक्षेपकार है जो इसका कुछ दोष निकाला है इस विरेचन सिद्धांत का ना, तो आगे हम लोग देख लेंगे कि क्या-क्या उन्होंने कहा है, है ना। तो त्रासदी का उपयोग हम आनंद के लिए करते हैं, उसका सेवन औषधि के रूप में नहीं करते। स्पष्ट है कि इस व्याख्या में सौंदर्यानुभूति और कलात्मकता के तत्वों पर ध्यान नहीं दिया गया है। ठीक है, आलोचकों ने तो विरेचन सिद्धांत पर आक्षेप लगाते हुए कहा है कि उन्हें विरेचन प्रक्रिया के अस्तित्व में ही विश्वास नहीं है। ठीक है, ऐसा भी कहा गया है। त्रासदी को देखकर करुणा, भय आदि मनोवेग तो जागृत हो जाते हैं, किंतु उनके विरेचन से मन शांति सदा नहीं होती। ठीक है, ऐसे आगे के जो आक्षेपकार हैं उनका कहना है। साथ ही वे कहते हैं कि बहुत से नाटक तो केवल प्रेक्षकों के भावों को क्षुब्ध करके ही रह जाते हैं। दूसरा आक्षेप यह भी लगाया गया है कि त्रासदी में प्रदर्शित भाव अवास्तविक होते हैं, अतः वो हमारे भावों को उत्तेजित कर ही नहीं पाते, विरेचन की बात तो है ही नहीं। ठीक है, नाटक में हम केवल कला का ही आस्वादन करते हैं। ठीक है, फिर भी कुछ आक्षेप तो लगाया जाएगा ही, जब भी कोई सिद्धांत बनता है तो उसके विरुद्ध कोई ना कोई तो आक्षेप लगता ही है। लेकिन अगर मिला जुला के इसका कंक्लूजन निकाला जाए, ठीक है, तो विरेचन सिद्धांत अपनी समस्त शक्ति और सीमाओं सहित पाश्चात्य काव्य शास्त्र को अरस्तु की एक महत्वपूर्ण देन मानी जाती है। इसके द्वारा अरस्तु ने प्लेटो के काव्य पर लगाए गए आक्षेप का उत्तर दिया, कार्य की महत्व स्थापित की और त्रासदी के प्रभाव को गौरवपूर्ण बनाया। ठीक है, तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर सकते हैं। साथ ही अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने बहुत बहुत धन्यवाद।